मिस्स वर्ल्ड और बॉल्लिवुड की सफल एक्ट्रिस अर्श्वरिया राय बच्चन हाली में एक शादी अटेंड करने बैंगलोरूल पहुंची थी यहां अर्श्वरिया के परिवार का काफी भव्य स्वागत किया गया था नमस्कार सिर्फ खबर मिलेगी आपको देर इस नो नीड टू बी कन्फ्यूजड और अमंद्रपाठी के साथ आप देख रहे हैं हमारा चैनल नेक्ट नैन नियोज आज हम आपको बताएंगे आखिर किसकी शादी अटेंड करने पहुंची थी अश्वरिया राय बच्चन शादी में वो पती अविशेक और अपनी बेटी अराध्या बच्चन के साथ शामिल हुई थी एश्वरया अपनी कजन श्लोका शेटी की शादी में शामिल हुई जिसके तस्वीरें सोशल मीडिया पर चारों और चाई हुई है एश्वरया राय बच्चन के फैंस को अभिशेक और अराध्या के साथ उनकी तस्वीरें काफी पसंदा रही है शादी में एश्वरया की माँ व्रिंदा राय भी मौजूद थी बच्चन परिवार और व्रिंदा राय की ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर खूब बाइरल हो रही है खास तौर पर एश्वरया का लुग दर्शकों को ज़्यादा लुभा रहा है बच्चन परिवार ने पारंपरिक वेशभूशा धारण की है तस्वीरों में हम देख सकते हैं कि अश्वरया राय और अभिशेक बच्चन ने शादी से पहले के एक समारों में पैस्टल कलर की पोशाक बहनी है वहीं अराध्या ने लाल रंग का नारगली शूट पहना है जिसमें वो बेहत सुंदर और क्यूट लग रही है इतना ही नहीं तीनों ने अपनी पोशाक की मैचिंग के मास्क भी पहने है फैंस को तीनों का ये लुप काफी पसंद आ रहा है वहीं दूसरी फोटो में अश्वर्या लाल रंग के एथनिक आउटपिट में नजर आ रही है और अराध्या ने पिंग कलर का लहगा पहना है शादी की तस्वीरों में अभिशेक बच्चन कहीं नजर नहीं आए अश्वर्या दूलहा दूलहन और अपने रिष्टेदारों के साथ पोज़ दे रही है बता दें कि श्लोका से टी अश्वर्या की मौसी की बेटी है बर्प्रंट की बात करें तो इन दिनों अश्वर्या आपने आने वाले प्रोजेक्ट पॉनियन सेलवन की शूटिंग में व्यस्त है लेकिन वो समय निकाल कर शादी में शरीक हुई थी मेडिया रिपोर्ट के अनुसार फिल्म में अश्वर्या का डबल रोल देखने को मिलेगा एक मंदाकिनी देवी और दूसरा रोल नंदिनी देवी का या देखना काफी दिल्चस्थ होगा कैसी लगी आप कोई रिपोर्ट कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट कर जरूर बताएं और ऐसी खबरों को पाने के लिए देखते रहे हमारे चैनल नेक्स्ट नाइन नियूज धन्यवाद